साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। चलिए आज की खूबसूरत सी साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक भागवत कथावाचक एक पंडित जी एक गांव में कथा सुना रहे थे। उस दिन पंडित जी ने नंदलाल कन्हैया के सौंदर्य और उनके आभूषणों का बड़ा मनमोहक वर्णन किया। अब उधर से गुजरता हुआ एक चोर भी कथा सुनने के लिए बैठ गया। अब जब चोर ने कन्हैया के आभूषणों के बारे में सुना तो चोर को लालच आ गया। उस दिन की कथा समाप्त होने पर पंडित जी को खूब दक्षिणा मिली, जिसकी गठरी बनाकर पंडित जी चल पड़े। जब पंडित जी सुनसान जगह पर पहुंचे तो चोर उनके सामने आ गया। चोर ने पंडित जी से पूछा कि पंडित जी, ये कृष्ण, ये कन्हैया कहाँ पर रहते हैं? मुझे उनके घर से गहने चुराने हैं, आप मुझे उनका पता बताओ। अब चोर की बात सुनकर पंडित जी डर गए। उन्हें लगा कि चोर तो उनका सारा सामान ही चुरा लेगा। इसीलिए पंडित जी ने बुद्धि लगाई और कहा कि कन्हैया का पता मेरे थैले में लिखा है, यहाँ पर बहुत अंधेरा है, थोड़ा उजाले में चलो तो मैं तुम्हें देख कर बताऊंगा कि कन्हैया कहाँ रहता है। साध संगत जी, चोर तैयार हो गया क्योंकि चोर को बहुत जल्दी थी। अब पंडित जी ने थोड़ी और चतुराई की और अपना सारा बोझा चोर के सिर पर लाद दिया और ऐसी जगह पर पंडित जी जाकर रुके जहां पर लोगों की आवाजाही बहुत ज़्यादा थी। फिर पंडित जी ने अपने थैले में से एक पोथी निकाली और देखने का नाटक करते रहे। बहुत ही सोच विचार कर पंडित जी ने चोर से कहा कि तुम वृंदावन चले जाओ, मुझे जब कन्हैया मिला था तो उसने अपना पता वृंदावन ही बताया था। साध संगत जी, अब चोर पंडित जी की बात से संतुष्ट हो गया और उनसे आशीर्वाद लेकर विदा हुआ। चोर रास्ता पूछता भटकता वृंदावन के लिए चल पड़ा। रास्ते में चोर को बहुत तकलीफें हुई। जहाँ जहाँ पर भी कन्हैया के मंदिर थे, चोर हर जगह दर्शन को गया। दर्शन क्या, वो तो कन्हैया के आभूषणों को देखने जाता था कि आखिरकार वो आभूषण तो बहुत ही मनमोहक होंगे। साध संगत जी, अब आभूषण निहारने में उस चोर ने इतने मंदिरों में भगवान श्री कृष्ण की छवि देख ली कि उसे खुली आंखों से भी हर जगह प्रभु ही नजर आते थे। वो चोर रात को मंदिरों में ठहर जाता था और वहीं पर कुछ प्रसाद खा लेता था। अब भगवान श्री कृष्ण आभूषण चोर पर रीझ गए।
चोर के मन में कन्हैया के आभूषणों के प्रति जो भी कामना थी वो ईश्वर को भा गई। साध संगत जी, कन्हैया कन्हैया चोर को जगह जगह पर दर्शन देते, तरह तरह के आभूषणों से सजे बालकों के रूप में, लेकिन वो चोर आभूषण उन बालकों से नहीं लेता था, क्योंकि उसे तो असली गोपाल के आभूषण चाहिए थे। साध संगत जी, चोर बहुत परेशान हो गया कि कब वो कन्हैया के घर पर पहुंचेगा और कन्हैया भगवान परेशान कि चोर इतनी दूर क्यों जा रहा है जब मैं रास्ते में ही उसे सारे आभूषण दे रहा हूँ। अब भगवान को भक्त से प्रेम हुआ तो भक्त के मन में बसा चोरी का भाव अनुराग में बदल गया। साध संगत जी, चोर घूमता घूमता गोकुल पहुंच गया और एक स्थान पर नदी किनारे भगवान ने उसे गायें चराते उसी रूप में दर्शन दिया जो रूप उस चोर ने मंदिर में देखा था। साध संगत जी, चोर ने ईश्वर की जितनी भी छवि देखी थी, एक एक करके ईश्वर ने सारी छवि चोर को दिखा दी और वो भी आभूषणों के साथ। वो चोर ईश्वर के चरणों में गिर पड़ा। अब प्रभु ने खुद अपने आभूषण उतार कर चोर को दिए और बोले कि लो, तुम इनके लिए व्यर्थ ही इतनी दूर चले आए, मैं तो ये आभूषण कब से तुम्हें दे रहा हूँ। चोर ने ईश्वर से कहा कि प्रभु, मैंने आपको देख लिया तो आपके सामने आभूषणों की चमक भी फीकी पड़ गई, अब तो मैं आपको चुराऊंगा। ईश्वर ने कहा, ईश्वर ने हंसकर अपने भक्त से कहा कि मुझे चुराओगे और मुझे चुराकर कहाँ लेकर जाओगे? चोर ने कहा कि वो तो नहीं पता, मैं सोच कर बताता हूँ, लेकिन मुझे आपके आभूषण नहीं चाहिए, अब तो मुझे आपको ही चुराना है। साध संगत जी, अब चोर सोचता रहा और प्रभु हंसते रहे। चोर ने बुद्धि दौड़ाई, लेकिन उसे कोई भी जगह नहीं मिली जहां पर वो ईश्वर को छुपा कर रख सके। अब चोर को ये चिंता थी कि इतनी मेहनत से वो प्रभु को चुरा तो ले और फिर उनकी सुरक्षा ना कर पाए तो उसे कोई और चुरा लेगा। अब सोचते सोचते चोर को नींद आने लगी। उसको एक उपाय सूझा। चोर ने प्रभु से कहा कि प्रभु, जब तक मैं फैसला नहीं कर लेता कि आपको कहाँ रखना है, आप मुझे रोज दर्शन देते रहो, जिससे कि मुझे भरोसा रहे कि मेरी चोरी का सामान सुरक्षित है। प्रभु खूब हंसे। उन्होंने कहा कि ठीक है, ऐसा ही होगा, लेकिन तुम्हें मेरे आभूषण तो लेने ही होंगे। पर चोर ने मना कर दिया। अब प्रभु रोज शाम को अपने भक्त को, उस चोर को दर्शन देते और वो चोर अपने गांव में लौट आया।
वही पंडित जी वहाँ पर कथा सुना रहे थे। अब चोर ने पंडित जी को सारी बात बताई, लेकिन पंडित जी को यकीन नहीं हुआ। अब पंडित जी को जब यकीन नहीं हुआ तो शाम को जब प्रभु चोर को दर्शन देने आए तो उस चोर ने प्रभु से उनका एक आभूषण मांग लिया और वो आभूषण चोर ने अगले दिन पंडित जी को दिखाया और साबित कर दिया। साध संगत जी, पंडित जी बोले कि भाई चोर, असली साधु तो तू है, मैं तो कन्हैया का नाम लेकर बस कथाएं सुनाता रहा और आजीविका जुटाने में लगा रहा, लेकिन तुमने तो ईश्वर को जीत ही लिया। पंडित जी तो हिसाब किताब रख कर ही ईश्वर का गुणगान किया करते थे, क्योंकि पंडित जी को पता था कि वो कथा सुनाएंगे और उन्हें दक्षिणा मिलेगी जिससे उनका घर चलेगा। तो वो हमेशा पंडित जी हिसाब किताब में ही लगे रहते थे। और साध संगत जी, जहाँ सच्चा प्रेम होता है वहाँ हिसाब किताब नहीं होता, और जहाँ हिसाब किताब होता है वहाँ तो प्रेम होता ही नहीं, वहाँ तो केवल व्यापार होता है। अब चोर ने बिना किसी हिसाब किताब के सच्चे मन से ईश्वर को याद किया तो सहज ही उसे ईश्वर ने दर्शन भी दिए। एक बार एक ग्वालिन दूध बेच रही थी। वो ग्वालिन सबको दूध नाप नाप कर दे रही थी। उसी समय एक नौजवान दूध लेने आया तो ग्वालन ने उस नौजवान को बिना नापे ही उसका बर्तन दूध से भर दिया। वहीं थोड़ी दूरी पर एक साधु हाथ में माला लेकर मनकों को गिन गिन कर ईश्वर का नाम जप रहा था। तभी साधु की नज़र ग्वालिन पर पड़ी। जब साधु ने यह सब देखा तो पास में बैठे व्यक्ति से सारी बात बताकर इसका कारण पूछा। साध संगत जी, उस व्यक्ति ने साधु को बताया कि जिस नौजवान को उस ग्वालिन ने बिना नाप कर दूध दिया है वो उस नौजवान से प्रेम करती है, इसीलिए उसने उसे बिना नाप के दूध दे दिया। अब ये बात साधु के दिल को छू गई। उसने सोचा कि जब एक दूध बेचने वाली ग्वालिन जिससे प्रेम करती है तो उससे हिसाब नहीं रखती, और मैं अपने जिस ईश्वर से प्रेम करता हूँ उसके लिए मैं सुबह से शाम तक मन के गिन गिन कर माला फेरता हूँ, मुझसे तो अच्छी ये ग्वालिन है। और उस साधु ने अपनी माला तोड़कर फेंक दी। साध संगत जी, जीवन भी तो ऐसा ही है, जहाँ पर प्यार होता है वहाँ हिसाब किताब नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब हिसाब किताब बीच में आ जाता है तो वो प्रेम प्रेम ना रहकर व्यापार बन जाता है। और हमें भी ईश्वर से, इस निरंकार दातार से, अपने सतगुरु से सच्चा प्रेम करना है, बिना किसी हिसाब किताब के। साध संगत जी, अगर साखी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, बाकी संगत के साथ शेयर भी कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी किसी नई साखी के साथ, तब तक के लिए Dhan nirankar ji.